हेलो स्टूडेंट्स, मैं आशीष सर, मेरे यूट्यूब चैनल ASC faculty में आपका स्वागत है स्टूडेंट। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा A B square equals to two A C square proof करना बताऊंगा स्टूडेंट कि ये कैसे प्रूफ करते हैं। यहाँ पर हमें क्वेश्चन में दिया है एक ए बी सी जो है एक isoceles triangle है, जिसका सी जो एंगल है वो है, सी जो है एंगल 90 डिग्री पे है और ए बी सी जो है वो कैसा है isoceles triangle, और इसमें हमें प्रूव करना है A B square equals to two A C square. तो चलिए देखते हैं स्टूडेंट कैसे इसको प्रूव करते हैं। सबसे पहले तो हमें इसमें एक राइट ट्रायंगल बनाना पड़ेगा जिसका एंगल जो है, जिसका एंगल जो है सी जो है वो राइट एंगल पे है, मतलब सी जो है वो हमारा राइट एंगल पे, राइट एंगल मतलब 90 डिग्री। इस ट्रायंगल को नेम दे देते हैं ए सी और यहाँ पर बी, क्योंकि सी बोला गया है क्वेश्चन के अंदर कि सी जो है राइट एंगल पे है, तो ये हमारा 90 डिग्री पे आ गया सी एंगल, ठीक है। अब इस पे लगा देंगे पाइथागोरस थ्योरम स्टूडेंट, क्योंकि पाइथागोरस थ्योरम से जो है हम इसको प्रूव कर सकते हैं A B square equals to two A C square. तो यहाँ पर हम जब इस पे पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करेंगे, बाय पाइथागोरस थ्योरम, जब पाइथागोरस थ्योरम इसमें अप्लाई करेंगे तो पाइथागोरस थ्योरम होती है H square equals to P square plus B square. ये एच क्या है स्टूडेंट, हाइपोटेनियस है, मतलब ये हाइपोटेनियस वाली साइड कौन सी हो गई, ये हाइपोटेनियस यानी ए बी हो गई। ये जो है हमारी परपेंडिकुलर होती है, यानी ए सी जो है हमारी परपेंडिकुलर वाली साइड हो गई, और बी सी जो हो गया हमारा बेस हो गया। तो ये तीनों ही साइड इसमें पुट कर देते हैं। एच पे आ जाएगा हमारा हाइपोटेनियस, यानी हाइपोटेनियस पे क्या है, ए बी है, तो ये हो जाएगा ए बी का स्क्वायर। ये कितना हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर। परपेंडिकुलर पे क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर पे हो जाएगा हमारा ए सी, यानी ए सी का स्क्वायर प्लस स्क्वायर चल रहा है तो स्क्वायर आ जाएगा। बेस पे बी पे जो है बेस है, बेस पे हमारा क्या है बी सी, यानी क्या हो जाएगा बी सी का स्क्वायर, ठीक है स्टूडेंट। अब एक चीज़ हमें जो है क्वेश्चन में इसमें गिवन है A C equals to B C, A C equals to B C, मतलब जहां हमारा बी सी आएगा वहां पर हम क्या रख सकते हैं, ए सी पुट कर सकते हैं। ये क्यों आएगा A C equals to B C, क्योंकि क्वेश्चन में हमें दिया है A B C is an isoceles triangle. A B C जो है वो कैसा है, isoceles triangle, मतलब जो ए सी की साइड होगी वही बी सी की साइड होगी, मतलब isoceles में दो साइड जो होती हैं वो इक्वल होती हैं, यानी ए सी जो है किसके बराबर हो जाएगा, बी सी के बराबर। तो ये गिवन है यहाँ पर स्टूडेंट, तो हम बी सी की जगह क्या पुट कर सकते हैं, ए सी पुट कर सकते हैं, यानी बी सी की जगह आ जाएगा नीचे ए सी का स्क्वायर प्लस आगे यहाँ पर आ जाएगा हमारा ए सी का स्क्वायर इक्वल्स टू में हो जाएगा हमारा ए बी का स्क्वायर। अब ए सी का स्क्वायर और ए सी का स्क्वायर यानी वन ए सी और वन ए सी, यानी ये हो जाएगा टू ए सी स्क्वायर।
कितना हो जाएगा? Two A C square equals to में हमारा ए बी स्क्वायर। तो जो हम प्रूफ करना चाह रहे थे वो हमने निकाल लिया, A B square equals to two A C square. I hope आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अच्छे समझ में आया होगा कि A B square equals to A C square कैसे प्रूफ करते हैं। आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और आने वाले वीडियोस में जो भी आपको मैथ्स के जो भी टॉपिक्स हैं आपके धीरे-धीरे सारे क्लियर होते जाएं। Thank you student.